सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
धन्यवाद मैम।
आ, सर, सबसे पहले हमें बताइए कि गन्ने का जो बुआई करना चाहते हैं हमारे किसान, उनके लिए किन किन बातों का ध्यान रखना बेहद आवश्यक है?
खेती चाहे गन्ने की हो या किसी अन्य फसल की हो, उसमें प्रजाति का चयन सर्वोपरि है, सर्वप्रथम इंपॉर्टेंट है। प्रजाति अगर उन्नतशील प्रजाति हम अगर कल्टीवेशन में नहीं लेते हैं, अपने कल्चर में नहीं लेते हैं, तो जो भी फ़ायदा हमारा होना है उतना उससे कम होता है। तो गन्ने की प्रजातियों के विषय में जैसा कि आप लोग जानते होंगे, इसमें दो तरह की प्रजातियां हैं, अगेती प्रजातियां, मध्य देर से पकने वाली प्रजातियां।
जी।
तो अगेती प्रजातियां उनको कहते हैं जिसमें कि हम जैसे ही चीनी मिल आपकी खुलती है उसी समय काट करके मिल में भेजने योग्य, उसमें चीनी की परता कम समय में, जल्दी समय में पक करके तैयार होती हैं, वो अकेती प्रजातियां होती हैं और सरकार की तरफ से उनका मूल्य भी थोड़ा आपको ज़्यादा मिलता है।
जी।
दूसरी मध्य देर से पकने वाली प्रजातियां हैं जो कि दिसंबर जनवरी के महीने में पक करके तैयार होती हैं और उसमें जो है आ, उसका मूल्य थोड़ा अगेती प्रजातियों से आपको कम मिलता है, लेकिन उनकी पैदावार भी ज़्यादा होती है।
जी। ठीक है, अगर हम बात करें सर इसकी बुआई की, किस तरह से किसानों को बुआई करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना बेहद आवश्यक है?
देखिए, गन्ने की बुआई का जहाँ तक प्रश्न है, यहाँ हमारे उत्तर भारत में जो सब ट्रॉपिकल इंडिया है, यहाँ पे तीन समय में गन्ने की बुआई की जाती है।
जी।
एक तो शरदकालीन गन्ना जो अक्टूबर और नवंबर के महीने में बोया जाता है, दूसरा बसंतकालीन गन्ना जो कि फरवरी और मार्च के महीने में बोया जाता है, और तीसरा एक बुआई का समय जो आजकल चल पड़ा है जिसमें कि जो मुख्य हमारे हमारी जो खाद्यान्न वाली फसलें हैं जैसे धान और गेहूं, धान गेहूं को किसान छोड़ना नहीं चाहता है और धान गेहूं के बाद गन्ने की खेती भी करता है।
हम्म। जी। जी।
तो गेहूं की काटने के बाद जो गन्ना लेता है किसान, जैसे गेहूं की कटाई हम अप्रैल के लास्ट वीक में, आखिरी के सप्ताह में या मई के प्रथम सप्ताह में करता है, उसके बाद गन्ने की बुआई करता है, जिसको कि हम ग्रीष्मकालीन गन्ना या देर से बोया गया गन्ना कहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो मुख्यतः बुआई के समय का जहाँ तक चयन की बात है, शरदकालीन गन्ने की बुआई उसमें पैदावार ज़्यादा होती है पंद्रह से बीस प्रतिशत और दशमलव पाँच इकाई चीनी की प्रतिशत मात्रा भी ज़्यादा होती है।
जी। ज़्यादा होती है।
और मेजर जो हमारा मुख्य बुआई का समय है वो बसंतकालीन गन्ना है, जिसमें ज़्यादातर किसान उसी समय बुआई करते हैं। लेकिन हम तो संस्तुति करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा एरिया में आप जो है शरदकालीन गन्ने की बुआई करें, जिसमें सहफसली खेती की भी प्रमुख संभावनाएं हैं और आपकी उत्पादन क्षमता भी बढ़ती है और चीनी की परता भी उसमें बढ़ती है।
जी। जी। जी सर, बात हुई ये बुआई की, अगर आप बात करें गन्ने की बुआई करने के बाद जो हम खाद जितनी हम देते हैं, किस किस मात्रा में किस तरह से किसानों को इसकी खाद देनी चाहिए?
बहुत ही उत्तम प्रश्न है मैम आपका, क्योंकि गन्ना एक जो है पूरे एक साल की फसल है और गन्ना जो है गन्ने की फसल से करीब 205 किलोग्राम नत्रजन, 55 किलोग्राम फास्फोरस और 275 किलोग्राम पोटेशियम का दोहन होता है अगर 100 टन की पैदावार है आपको।
जी। जी। जी।
तो इनकी भरपाई करने के लिए कुछ हम जो है तत्व खेत में डालते हैं।
हम्म हम्म।
तो पोषक तत्व प्रबंधन में मुख्यतः हमारा नत्रजन का है। नत्रजन 150 किलोग्राम नत्रजन, 60 किलोग्राम फास्फोरस और 60 किलोग्राम पोटेशियम की दर से हम खेत में गन्ने के लिए देते हैं।
इसमें हम सावधानी रखने की बात यह है कि हम नत्रजन, फास्फोरस और पोटेशियम की पूरी मात्रा, नत्रजन की एक तिहाई मात्रा बुआई के समय ही जब कूड़ खोलते हैं उसमें कूड़ के नीचे डाल दें और नत्रजन की बची हुई मात्रा दो बार में देते हैं।
जी। जी। हम्म।
एक जैसे ही अंकुरण के बाद जब किल्ले निकलने शुरू हो जाते हैं उस समय देते हैं, जब किल्ले निकलने की प्रक्रिया समाप्त होने लगती है उस समय दूसरा डोज उसमें देते हैं।
जी।
तो नत्रजन तीन बार में देते हैं, फास्फोरस पोटेशियम की पूरी मात्रा एक ही बार में कूड़ में दे देते हैं।
सर खाद की बात हो गई है, अब बात करते हैं सिंचाई की।
जी जी।
तो गन्ने में सिंचाई किस तरह से करनी चाहिए, किस अंतराल में सिंचाई करनी बेहतर रहती है?
देखिए, सिंचाई का गन्ने में बहुत ही महत्व है, क्योंकि ये जो है बिना सिंचाई की ये फसल नहीं हो सकती है।
जी। नहीं हो सकती।
और आज के परिप्रेक्ष्य में देखें तो पानी एक बहुत ही महत्वपूर्ण हमारा जो है प्राकृतिक संसाधन है, जिसको कि बचाना भी है, कम से कम पानी में ज़्यादा पैदावार हम लेने की कोशिश करते हैं।
जी। जी।
तो गन्ने में सिंचाई जनरली हमारे उत्तर भारत में जो है छः से आठ सिंचाई की संस्तुति की गई है।
हम्म।
छः सिंचाई बरसात के पहले समय में और दो सिंचाई बरसात के बाद यदि सूखा पड़ता है, गन्ने को ज़रूरत है, तब उस समय करते हैं।
हम्म। हम्म।
हमारे यहाँ जो वैज्ञानिक तौर पे कुछ कम सिंचाई के लिए जिसमें सिंचाई का ज़्यादा महत्व होता है, सिंचाई की जल उपयोगिता क्षमता थोड़ा बढ़ाने की बात जब हम करते हैं तो उसमें कुछ हमारे यहाँ से सस्य तकनीकियाँ भी विकसित की गई हैं।
हम्म। जैसे कि?
जैसे हम गहरी नाली विधि से बुआई करते हैं, फर्व सिस्टम में बुआई करते हैं, नाली और मेड़ सिस्टम में बुआई करते हैं, तो हम पानी को खाली कूड़ में देते हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी।
पूरे खेत में जैसे कि किसान आमतौर पे करता है कि ट्यूबवेल और पानी खोल दिया, रात भर में उसका खेत जो है डबाडब भर गया, तो उसको ना करके हम अपने खाली कूड़ में पानी देते हैं, या नाली मेढ़ में गन्ना बोते हैं, मेढ़ पे दूसरी फसलें नाली में गन्ना बोते हैं, तो कूड़ में गन्ना बोत करके, तो डीप ट्रेंच प्लांटिंग जो गहरी नाली की बुआई की विधि है उसमें नालियों में पानी दें, या रिंग पिट प्लांटिंग सिस्टम जो गोल गड्ढा विधि है गन्ना बोने की, उसमें खाली गड्ढे में पानी देते हैं, तो उसमें पानी की भी उपयोगिता क्षमता बढ़ती है और नत्रजन की भी उपयोगिता क्षमता बढ़ती है, पैदावार भी गन्ने की बढ़ती है।
हम्म। जी। जी।